जिस अशोक नगर में आने के बाद चली गई आठ मुख्यमंतियों की कुरसी इस मिथक को तोड़ने आ रहे हैं सियम योगी नमस्कार में हूँ अजना और आप देख रहे हैं दा खबरदार नियूज आए बढ़ते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और मत्यप्रदेश के अशोक नगर में जाने से सभी मुख्यमंतियों ड़ते हैं क्योंकि मिथक है कि जो भी सियम अशोक नगर जाता है वे फिर सियम पद पर नहीं रह पाता है अब तक आठ सियम जो अशोक नगर गई वो अपना पद हो चुके हैं इसी डर की वज़े से पिछले साड़े सोले साल के कारिकाल में सियम शिवरा सिंग चोहान एक बार भी अशोक नगर नहीं गए हैं लेकिन इस मिथक को तोड़ने के लिए उतरप्रदीश के मुख्य मंतरी योगी आधितनात अशोक नगर आ रहे हैं 15 नवंबर को अशोक नगर में सियम योगी जनसभा को संबोदित करेंगी अशोक नगर बीजेपी जिला अधिक शालोक तीवारी कनुसार बुद्वार यानि 15 नवंबर को नगर में उतरप्रदेश की सियम योगी आधितनात की जनसभा कायजन है सियम योगी बुद्वार को अशोक नगर की पुरानी करसी मंडी में सभा करेंगे जनसभा को लेकर पूरी तयारी कर दी गई है बता दें मिथक के चलते सियम योगी आधितनात की सभा को लेकर शेहर वासियों में उस्तुकता है अशोक नगर आने के बाद अब तक 8 सियम अपनी कूरसी खो चुके हैं यह 8 सियम खो चुके हैं कूरसी राजनीती के जानकारों का कहना है कि 1974 में मुख्यमंत्री प्रकाश्वन सेथी कॉंग्रेस के राज्या दिवीश्वन में शामिल होने यहाँ थे जो कुछ दिन बाद मुख्यमंत्री पल से हट गए वही 1977 में मुख्यमंत्री शामा चरंश शुकल तोलसी सरोबर का लोकारपन करने यहाँ आए इसके बाद सियम वीरेंद्र सकली चौर मुख्यमंत्री केलास जोसी यहाँ आए 1983 में मुख्यमंत्री अर्जुन सिंग कॉंग्रीस के राश्चिय महा सचेव राजीव गंधी के साथ यहाँ आए थे साल 1986 में मुख्यमंत्री मोती लाल बोरा प्लैटफॉर्म पर ओवर ब्रिस का भूमी पूजन करने यहाँ साल 1952 में मुख्यमंत्री सुंदर लाल पटवा और साल 2003 में मुख्यमंत्री दिगविजे सिंग यहाँ जोतिरदित सिंध्या के साथ है थे कहा जाता है कि यहाँ से जाने के बाद इन सभी मुख्यमंत्रियों ने अपनी कुर्सी कोई बता दे के इसी डर की वज़ा से मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान भी अपने साड़े 16 साल के कारिकाल में एक बार भी अशोक नगर नहीं आये है यदि सीम का यहाँ आना भी हुआ तो वो अशोक नगर के आसपास गाओं में कालिक्रम में शामिल होकर चले गए लेकिन सीम योगी आदितनाथ अशोक नगर आ रहे है इससे सीम योगी आदितनाथ के समर्थकों में खासी नाराजगी भी दिख रही है समर्थोकों का कहना है कि पहले सभाइस ताल अशोक नगर से 3 किलोमीटर दूर बनाया था लेकिन अब शेहर में बना दिया है अब तक लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं कैसी ही बड़ी खबर के साथ तब तक लिए नमस्कार और देखती रहिए दा खबरदा न्यूस